साथियों, सभी का स्वागत है Daily Current Affairs की सीरीज में। आज <clears throat> 16 फरवरी 2022 के टॉप 10 Daily Current Affairs को हम लोग पढ़ेंगे, जिसकी विस्तृत व्याख्या भी यह करंट के साथ साथ Vividh भी होगी, जो शिक्षक भर्ती परीक्षा SUPERTET के साथ साथ अन्य सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होगी। क्लास खत्म होने के बाद इसकी PDF आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जो E-Learning With Durgesh पर है। चलिए क्लास की फटाफट शुरुआत करते हैं और आप जैसे वीडियो में जुड़िएगा अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करने के बाद शेयर का बटन जरूर दबाइएगा। एक सवाल है, 45वां अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेला कब तक चलेगा? तो फटाफट कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके बताइए। 24 फरवरी से 5 मार्च 2022, 26 फरवरी से 9 मार्च 2022, 28 फरवरी से 11 मार्च 2022, 28 फरवरी से 13 मार्च। जी हाँ, इस प्रश्न का सही उत्तर जो होगा 28 फरवरी से 13 मार्च 2022 तक है। आइए अब इसकी विस्तृत व्याख्या की तरफ चलते हैं हम। यहाँ पर इसकी विस्तृत व्याख्या है कि 45वां अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेला 28 फरवरी 2022 से शुरू होकर 13 मार्च तक चलेगा। इस वर्ष फोकल थीम देश बांग्लादेश है। बंगबंधु की जन्मशती और बांग्लादेश की आज़ादी के 50 साल दोनों के कारण इस साल के थीम बांग्लादेश है। बांग्लादेश दिवस 3 और 4 मार्च को मनाया जाएगा। मेले का उद्घाटन 28 फरवरी को मुख्यमंत्री ममता बनर्जी करेंगी। देखिए, प्रश्न के साथ साथ उसकी विस्तृत व्याख्या भी आपको मिल जाती है। इससे आपका जो Vividh है वो भी आपका तैयार होता रहेगा। हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। हाल ही में किस राज्य सरकार ने उच्च शिक्षा का विस्तार करने के लिए ब्रिटिश काउंसिल के साथ समझौता किया? कर्नाटक, तेलंगाना, गुजरात, उड़ीसा। जी हाँ, तेलंगाना। ठीक है, क्या हो जाएगा? तेलंगाना। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं हम लोग। तेलंगाना सरकार और ब्रिटिश काउंसिल शैक्षिक अवसरों पर सांस्कृतिक आदान प्रदान के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने शिक्षा, अंग्रेजी और कला में साझेदारी को नवीनीकृत करने के लिए 3 साल के समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तेलंगाना युवाओं के लिए वैश्विक अवसर प्रदान करने के लिए संस्थानों के बीच अनुसंधान की सुविधा और विश्व स्तर पर उच्च शिक्षा का विस्तार करने में सहायता करना है। अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम कितने राज्यों में शुरू किया? सभी लोग फटाफट कमेंट सेक्शन में जाएंगे और कमेंट करके बताएंगे। जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करें, सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएं जल्दी जल्दी। जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं ना फटाफट कमेंट करें, सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएं। चलिए चलते हैं हम लोग और आगे। आइए इसकी हम व्याख्या की तरफ चलते हैं, फटाफट कमेंट करके बताइए। नौ, सोलह, ग्यारह, बीस, बताइए चलो फटाफट कमेंट करके। आइए ध्यान से देखते हैं हम। यह होगा आपका ग्यारह, क्या होगा ग्यारह, ठीक है, ठीक। आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं हम लोग। राष्ट्रीय कवि और आभाग के ग्यारह राज्यों ने अपने मीजे बहटर बोर्ड डोर भी कार्यक्रमों के तहत प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम शुरू किया है। कृषि पारिस्थितिकी के सिद्धांतों को प्रभावी ढंग से प्रभावी ढंग से लागू करने के लिए दीर्घकालीन स्थिरता पहले से मौजूद सामाजिक और प्राकृतिक पूंजी को कुशल खेती की ओर बदलता है। ठीक है, चलिए हम और आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। असल लगातार फोन आ रहा है, इसके लिए सॉरी डिस्टर्बिंग हो रहा है। किस भारतीय कंपनी ने स्टर्लिंग एंड विल्सन सोलर पर अट्ठाईस सौ पैंतालीस रुपये में चालीस परसेंट हिस्सेदारी अधिग्रहण किया है? Mahindra and Mahindra, Tata group, Reliance industry limited, Adani group. जी हाँ, यहाँ पे होगा रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड। आइए इसकी विस्तृत व्याख्या की तरफ बढ़ते हैं। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड ने स्टर्लिंग एंड विल्सन सोलर का अट्ठाईस सौ पैंतालीस रुपये में चालीस प्रतिशत हिस्सेदारी अधिग्रहण किया है, जबकि दूसरी ओर एक इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल टेक्नोलॉजी कंपनी में उसकी और पचास करोड़ रुपए का निवेश किया गया। रिलायंस अपनी सहायक company Reliance new energy limited के जरिए से सौदा कर रही है। हम और आगे चलते हैं।
आज का पांचवा सवाल है, Salesforce global digital skill index 2022 में भारत कौन सा स्थान हासिल किया? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। जी, यहाँ पर होगा इस प्रश्न का उत्तर पहला। आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं एक बार हम। इंडेक्स 19 देशों की तुलना में बनाया गया Salesforce global digital skill index 2022 में भारत को पहला स्थान मिला। नए डिजिटल कौशल और कर्मचारी भावनाओं को सीखने में नागरिकों की तत्परता के आधार पर इस सूचकांक की गणना की गई थी। और आगे चलते हम सवाल नंबर छह की तरफ। महासागरों को संरक्षित करने के लिए वन ओशन शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किस देश ने की? Bharat, Germany, Britain, France. बताइए। फ्रांस ने की। किसने की? फ्रांस ने। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। वन ओशन शिखर सम्मेलन फ्रांस में आयोजित किया गया। महासागर की रक्षा करने और उसके गिरते स्वास्थ्य को सुधारने के लिए यह शिखर सम्मेलन पहली बड़ी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं के साथ आगे बढ़ने का अवसर है। वन ओशन शिखर सम्मेलन का उद्देश्य एक स्वास्थ्य और एक टिकाऊ महासागर को संरक्षित करने और समर्थन करने की दिशा में ठोस कार्रवाई करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को एकजुट करना है। आगे चलते हैं। अगला सवाल है, हाल ही में प्रसिद्ध रेसलर द ग्रेट खली किस राजनीतिक पार्टी में शामिल हुए? Aam Aadmi party, Bharatiya Janata party, Bahujan Samaj party, Bharatiya Rashtriya Congress. बताइए। जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी, वो बी में शामिल हुए, मतलब बीजेपी में। ठीक है, आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। हाल ही के प्रसिद्ध wrestler the great Khali Bharatiya Janata party में शामिल हो गए। खली हिमाचल प्रदेश के मूल निवासी हैं। खली सात फीट एक इंच लंबे हैं। टीवी शो बिग बॉस में भी हिस्सा ले चुके हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जाने से पहले खली पंजाब पुलिस में ए एस I के पद पर थे। उन्होंने अमेरिका में 2021 के प्रतिष्ठित W W E hall of fame loss में शामिल किया गया था। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। प्रश्न नंबर आठ, संविधान कौन सा अनुच्छेद धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण प्रसार करने की स्वतंत्रता देता है? पच्चीस ए, पच्चीस दो, छब्बीस एक, छब्बीस सत्ताईस एक। बताइए कौन सा अनुच्छेद? जी हाँ, अनुच्छेद पच्चीस एक। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं और ये क्यों करंट के सवाल में आए ये भी पढ़ने का प्रयास करते हैं।
कर्नाटक उच्च न्यायालय के तीन जजों की पीठ ने हाल ही में कॉलेज परिसर में मुस्लिम छात्राओं द्वारा हिजाब पहनने पर प्रतिबंध लगाने वाली याचिकाओं पर अपनी आगे सुनवाई की को स्थगित कर दी। संविधान का अनुच्छेद 25 एक धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार प्रसार करने की गारंटी देता है। ठीक है, ये कर्नाटक का मामला था। अब हम और आगे चलते हैं। हाल ही में वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में किस टनल को सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में मान्यता दी? Atal tunnel, Advani tunnel, Modi tunnel, Indira tunnel. Atal tunnel, कौन सा? अटल टनल। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। हाल ही में वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के अटल टनल को सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में मान्यता दी गई। अटल टनल लेह मनाली राजमार्ग पर पूर्वी पीर पंजाल हिमालय रेंज को रोहतांग दर्रे के नीचे बनी एक राजमार्ग सुरंग है। यह लगभग नौ दशमलव जीरो दो किलोमीटर लंबाई के साथ दुनिया में दस हज़ार फीट के ऊपर के सबसे लंबी हाईवे सुरंग ट्यूब टनल है। अब बढ़ते हैं आज के आखिरी सवाल की तरफ। देखिए, इसकी PDF के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन करिएगा और सर्च करिएगा दुर्गेश सर टेलीग्राम पे और E-Learning With Durgesh है उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। जब ये सभी क्लास आपको PDF निःशुल्क देश हित में राष्ट्र हित में मिलते रहेंगे। इसके साथ साथ आज कुछ महत्वपूर्ण क्लास होगी जिसकी लिंक आपको टेलीग्राम पर ही मिल जाएगी। प्ले स्टोर से लर्निंग विद दुर्गेश का ऐप इंस्टॉल करके रखिएगा। केंद्र सरकार ने हाल ही में विदेशियों से किस चीज़ के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया? विदेशी कपड़ा, विदेशी साइकिल, ड्रोन, गन। जी हाँ, विदेशी ड्रोन। सी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। आज का आखिरी सवाल है। इसी के साथ फिर मिलते हैं अगले दिन अगले क्लास में। E-Learning With Durgesh की केंद्र सरकार को हाल ही में विदेशों से विदेशी ड्रोन के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया। हालांकि रिसर्च, डेवलपमेंट, डिफेंस और सुरक्षा के उद्देश्य से ड्रोन का आयात हो सकेगा। केंद्र सरकार का कहना है कि इसमें देश में ही ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग को क्या होगा, बढ़ावा मिलेगा। ठीक है, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को शेयर करिएगा और घर बैठे सभी क्लासेज आप प्राप्त कर सकते हैं शिक्षक भर्ती परीक्षा की। E-Learning With Durgesh के माध्यम से नोट्स, क्लास सब कुछ आपको मिल जाएगा। थैंक यू आप सभी का, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले दिन आज रात साढ़े नौ बजे बीबीटी क्लास में और सात बजे भारतीय संविधान की सीरीज आपको मिलेगी। Thank you.